Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
जोहार, आप सुन रहे हैं Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो में आप सबों का स्वागत है। मैं doctor Birendra Kumar Mahto, assistant professor, university department of TRL Nagpuri, Ranchi university, Ranchi. आज हम लोग स्नातकोत्तर सेमेस्टर फोर पेपर 403, जिसके अंतर्गत रचना प्रक्रिया का अध्ययन करना है। तो आज हम लोग रचना प्रक्रिया के तहत यात्रा वृत्तांत के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि यात्रा वृत्तांत है क्या, यानी यात्रा वृत्तांत किसे कहते हैं। यात्रा वृत्तांत किसी स्थान में बाहर से आए व्यक्ति या व्यक्तियों के अनुभवों के बारे में लिखे वृत्तांत को कहते हैं। इसका प्रयोग पाठक मनोरंजन के लिए या फिर उसी स्थान में स्वयं यात्रा के लिए जानकारी प्राप्त करने के लिए करते हैं। इस साहित्य विधा के पीछे का उद्देश्य लेखक के रमणीय अनुभवों को हूबहू पाठक तक प्रेषित करना है, जिसके माध्यम से पाठक उस अनुभव को आत्मसात कर सके, उसे अनुभव कर सके। यानी यात्रा करना मानव की मूल प्रवृत्ति है, ये हम सभी जानते हैं। हम अगर मानव इतिहास पर नजर डालें तो पाएंगे कि मनुष्य के विकास की यात्रा में यात्रा का महत्वपूर्ण योगदान है। वह अपने जीवन काल में मानव कोई ना कोई यात्रा के लिए कहीं ना कहीं अवश्य जाया करता है। मगर कुछ साहित्य पसंद व्यक्ति अपनी यात्रा के अनुभव और ज्ञान को पाठकों के लिए कलमबद्ध कर यात्रा साहित्य में अपना योगदान देते हैं। यात्रा वृतांतों के लेखन का मूल उद्देश्य लेखक द्वारा किए गए स्थल के संबंध में जानकारी देकर उन्हें भी यात्रा के लिए आकर्षित करना होता है। लेखक अपने यात्रा वर्णन में अमुक स्थान की प्राकृतिक विशेषता, सामाजिक संरचना, समाज, लोगों के रहन सहन, संस्कृति, स्थानीय भाषा, आगंतुकों के प्रति उनकी सोच और विचारों को अपने साहित्य में स्थान देता है। एक सच्चे यात्री के संबंध में कहा गया है कि उस यावा यायावर की कोई मंजिल नहीं होती है। वह मन की तरंगों के कथानुसार, यानी कथनानुसार आगे बढ़ता जाता है तथा रास्ते की कठिनाइयों में आनंद की अनुभूति को खोजता है। हिंदी के विद्वान यायावर लेखक राकेश मोहन जी ने यात्रा के संबंध में कहा है कि यात्रा व्यक्ति को तटस्थ नजरिया देती है, जो हमें दैनिक जीवन में देखने को नहीं मिलती है। एक नए वातावरण में जाकर व्यक्ति कुंठा मुक्त हो जाता है, अपने निकट वातावरण के दबाव से मुक्त होकर नए स्थानों, नए लोगों से संबंध स्थापित करता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि मानव प्रकृति व सौंदर्य का प्रेमी है, ये जग जाहिर है। वह साहित्य की भांति घुमक्कड़ स्वभाव का है, जहां भी जाता है वहां से साहित्य की भांति कुछ न कुछ ग्रहण करता है, अपने में आत्मसात करता है। उसके द्वारा आत्मसात किए गए यानी ग्रहण किए गए प्रेम, सौंदर्य, भाषा, स्मृति आदि को अपने शुद्ध मनोभावों से वह प्रकट करता है। इस तरह से आज हम लोगों ने चर्चा किया और जाना कि यात्रा वृत्तांत क्या है। धन्यवाद।